पूर्व डिप्टी सीएम और टोंक विधायक सचिन पायलट 10 फरवरी को अपने विधानसभा क्षेत्र में एक दिवसीय दौरे पर रहे। पायलट ने जिला मुख्यालय पर एक धार्मिक आयोजन में शिरकत की। साथ ही शहर के लिए वर्षों से समस्या बनी हुई गंदे पानी के जल स्रोत धन्नातलाई का भी नगर परिषद सभापति और स्थानीय लोगों के साथ जायजा लिया। पायलट ने इन समस्याओं से पीड़ित लोगों को जल्द ही निजात दिलाने का भरोसा दिलाया। इसके बाद वह टोंक के चंदलाई और बरवास ग्राम पंचायत के दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने जनसंवाद कार्यक्रम को संबोधित किया। पायलट ने अपने संबोधन के दौरान केंद्र में 10 वर्षों से काबिज पूर्ण बहुमत की सरकार और प्रदेश में हाल ही से बनी बीजेपी सरकार को आड़े हाथ लिया। इस दौरान पायलट केंद्र और राज्य की सरकार पर जमकर बरसे। उन्होंने बीजेपी पर संवैधानिक संस्थाओं की अनदेखी का आरोप भी लगाया। साथ ही पाकिस्तान का उदाहरण देते हुए सबक लेने की अपील की। पूर्व डिप्टी सीएम ने कहा कि इनके द्वारा संवैधानिक संस्थाओं की मर्यादाओं को न सिर्फ तार तार किया जा रहा है, बल्कि मनमानी भी की जा रही है। पायलट ने केंद्र सरकार को नारों और जुमलों की सरकार बताते हुए कहा कि उसने 10 साल पहले जिन वादों व बातों पर सत्ता हासिल की थी, उनमें से किसी को भी पूरा नहीं किया गया। पायलट ने पड़ोसी देश पाकिस्तान का जिक्र करते हुए कहा कि संवैधानिक संस्थाओं की अनदेखी के चलते आज वहां के हालात पूरी तरह बिगड़ चुके हैं। ऐसे में हमें भी सावधान रहने की जरूरत है। पायलट ने यहां अपने कोष दोनों ही जगह अलग अलग विकास कार्यों के लिए राशि दिए जाने की भी घोषणा की है।